लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए आज कल शादी होने के बाद कई पत्नी अपने पती से रुष्ट रहती हैं या तो पती उनकी डिमांड को पूरा नहीं कर बाता या उन्हें प्यार नहीं दे पाता अगर आपके जीवन में भी ऐसी कठनाई आ रही है तो इन चार चीजों से बच्चिये और सुख पूर्वक्स जिंदगी जिये शादी से पहले लड़के और लड़की के काफी लड़कियों के साथ संबंद रखते हैं लेकिन शादी का रिष्टा बहुत ही पवित्र होता है शादी के बाद लड़कियों को और लड़कों को अपने पुराने रिष्टों को तोड़ कर एक ही रिष्टे में बंद जाना चाहिए और अपनी पत्नी को खूब प्यार करना चाहिए बॉय फ्रेंड अपनी गरले फ्रेंड के बस में रहता है और शादी के बाद भी पत्नी अपने पती को पूरी तरह वश में करने की कोशिश करती है वश में होने के बाद आपको कुछ नहीं देखता बस आपकी पत्नी ही दिखती है आप माबाप की सेवा भी नहीं करबाते हैं, लेकिन हमें पत्नी को अच्छे से समझाना चाहिए और पूरे परिवार का ध्यान रखना चाहिए. अक्सर, लड़किना रिलेशनशिप में अपने बये फ्रेंट से और शादी होने के बाद अपने पती से काफी ज्यादा उमीद रखती हैं, अगर किसी कारण वश आप अपनी पत्नी की उमीद पूरी नहीं करबाते हैं, तो उसको बहुत चोट लगती है, इसलिए आपको सोच समझ कर हर कदम उठाना चाहिए और अपनी पत्नी को खूब प्यार देना चाहिए, अक्सर अरेज मेरेज के दोरान पत्नी अपने पतियों से या पती अपनी पत्नी से संतुष्च नहीं होता और दोनों एक दूसरे से दूरी बनाय रखते हैं और सिर्फ खुद से मतलब जाती है तो यह रिष्टा तोड़ना बहुती मुश्किल हो जाता है, हमें भी इस बात को समझ कर आगे बढ़ना चाहिए और अपनी पत्नियों को खूब प्यार करना चाहिए